एपिसोड 222 लेकर आ गया हूँ Urban Cultivator का। फिर हमें चैन के माइंड में दिखाया जाता है, वो मॉन्स्टर बोलता है, हे क्या तुम अपने लाइफ के पावर को जला रहे हो क्या? चैन बोलता है, क्यों, क्या हुआ तुम्हें? क्या तुम्हें जलन हो रहा है कि तुमसे कोई ज़्यादा ताकतवर है? वो मॉन्स्टर बोलता है हाँ तुम करो, तुम ये करने के बाद कंट्रोल खो दोगे मुझे कंट्रोल करने का। चैन बोलता है, वो ऐसा बात है, समय आएगा तुम्हें पता ही चल जाएगा कि मैं तुम्हें कंट्रोल कर पाता हूँ कि नहीं। फिर चैन गोल्डन क्रो को बोलता है, मैं सोच लिया हूँ, मैं स्पिरिचुअल एपरेटस का इस्तेमाल करूँगा। अब समय आ गया ये ताकत को दोबारा से इस्तेमाल करने का। फिर वो चिल्लाते हुए बोलता है, थंडर स्टॉर्म, और वो गोल्डन क्रो पर हमला कर देता है। जियांग बोलती है, ये तो पहले से बहुत ही ज़्यादा ताकतवर हो गया है। हुआन बोलता है, लेकिन मुझे नहीं लगता है ये गोल्डन क्रो इतनी आसानी से मर जाएगा। दूसरी तरफ चैन बोलता है, अब समय आ गया तुम्हारा असली फॉर्म को दिखाने का। गोल्डन क्रो बोलता है, तुम ये पहले इंसान हो जो मुझे फोर्स किया है मेरे असली फॉर्म में आने के लिए। ये मेरा ट्रू बॉडी है, तुम इसके लिए पछताओगे। चैन अपना तलवार निकालते हुए बोलता है, ये काफ़ी है तुम्हें मारने के लिए। फिर वो अपने तलवार से उस पर हमला कर देता है। गोल्डन क्रो बोलता है, ये तो बेकार का ट्रिक है, और चिल्लाते हुए बोलता है, रॉयल डिक्शनरी बाहर आओ। और वो चैन के हमले को आराम से ब्लॉक करके सील कर लेता है। फिर वो बोलता है, अब तुम्हारी बारी मरने का, और वो चैन पर हमला कर देता है। चैन उसके हमले से बचने के लिए एक सील बना देता है, लेकिन वो आराम से वो सील को तोड़कर चैन को मार डालता है। चैन के अंदर जो मॉन्स्टर था ये सब देखकर हंस रहा होता है और बोलता है, चिंता मत करो, तुम्हारे मरने के बाद मैं तुम्हारा बदला लूंगा, वो भी तुम्हारे बॉडी का इस्तेमाल करके। फिर चैन यिंग यांग की मदद से दोबारा से जिंदा हो जाता है। गोल्डन क्रो बोलता है, ये सब करके कोई फ़ायदा नहीं तुम्हें, अब इस हमले से फिर से बच के दिखाओ। चैन यिंग यांग की मदद से वो ताकत को एब्जॉर्ब कर लेता है। ये देखकर गोल्डन क्रो शॉक्ड होके बोलता है, ये कैसे हो सकता है? फिर चैन चिल्लाते हुए बोलता है, यिंग यांग ब्लेड। फिर वो उस पर हमला कर देता है। गोल्डन क्रो बोलता है, तुम्हें सही में लगता है कि तुम मुझे इसे मार सकते हो क्या? फिर वो आराम से उसके हमले को ब्लॉक कर लेता है और बोलता है, तुम तो इतने भी बुरे नहीं हो, तुम्हारे पास सही में ताकत है, लेकिन अब मैं तुम्हें मौका नहीं दूंगा। फिर वो तलवार निकालकर चैन पर हमला कर देता है। चैन अपना तलवार निकाल लेता है और बोलता है, फाइव एलिमेंट इमॉर्टल थंडर, और वो उसे गोल्डन क्रो पर हमला कर देता है, जिससे वो बहुत ही ज़्यादा घायल हो जाता है। गोल्डन क्रो शॉक्ड होकर बोलता है, मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि तुम इतना ज़्यादा ताकतवर कैसे हो। फिर चैन उसके बॉडी को तबाह करके उसके आत्मा को कैद कर लेता है। गोल्डन क्रो बोलता है, तुमने मेरा सभी डिसाइबल को मार दिया है और तुम प्लान कर रहे हो मुझे टॉर्चर करने का। चैन बोलता है, मैं इतना भी ज़्यादा निर्दय नहीं हूँ, मैं दूसरे लोगों को मार देता हूँ, लेकिन मैं तुम्हें पकड़ा हूँ, ये सही में बहुत ही रेयर वाला बात है।
गोल्डन क्रो बोलता है, ये तुम्हारा सबसे बड़ा गलती होगा। फिर चैन उसके आत्मा को एब्जॉर्ब करने लगता है। फिर अचानक से उसका सर चकरा कर वो वहाँ से गिरने लगता है। फिर यू जाकर चैन को पकड़ लेती है और बोलती है, चैन तुमने बहुत ही अच्छा काम किया है, अब थोड़ा आराम कर लो। फिर हमें कुछ दिन के बाद दिखा जाता है चैन वहाँ पर सोया होता है। तभी यू वहाँ पर आके बोलती है, हे लू, तुम बिना आराम किए हुए पिछले तीन दिनों से गाना बजा रही हो। हमने तुम्हारे लिए खाना तैयार कर लिया है जिससे तुम रिकवर हो जाओगी, या फिर तुम इसके लिए पिल का इस्तेमाल करोगी। लू बोलती कोई बात नहीं, मैं थकी नहीं हूँ। यू बोलती है, हे तुम इसे ठीक करते हुए बेहोश मत हो जाना, इसे चैन के लिए बहुत ही मुसीबत हो जाएगा। लू बोलती है, हाँ मैं समझ गई, अब तुम संभाल लेना, मैं चलती हूँ। यू बोलती है, हाँ बिल्कुल, मैं इसकी वाइफ हूँ तो ये मेरा काम है। लू बोलती है, तो चैन किस लड़के को खोज रहा है जिसके लिए ये सब कुछ कुर्बान कर दे रहा है। फिर वो ये बोलकर वहाँ से चली जाती है। यू बोलती है, चिंता मत करो, मुझे पता है मैं तुम्हारे लिए कितना खास हूँ। तुमने मुझे अपना वाइफ बनाकर लू फैमिली का हेड बना दिए हो। तुमने मेरे लिए बहुत ही कुछ किया है, मुझे उससे कोई भी जलन नहीं है। तभी कोई बोलता है, तुम उससे जलती क्यों नहीं हो? यू ये सुनकर शॉक्ड हो जाते हुए बोलती है, कौन है, किसकी इतनी हिम्मत हुई यहाँ पर आने का? फिर वो अपने मन में बोलती है, क्या ये दुश्मन है क्या? क्या मैं चैन को अकेले बचा पाऊंगी क्या? फिर वो बोलता है, मैं यहाँ पर हूँ, मैं तुम्हें तकलीफ नहीं पहुँचाऊंगा, मैं तुम्हारी मदद करने आया हूँ। यू चैन के पास जाके बोलती है, ये तो डीटी का सोल है ना, ये सब हो क्या रहा है, मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है। तभी चैन बैठ जाता है और बोलता है, मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, फिर ये तुम्हारा प्यार में पड़ जाएगा। यू बोलती है, तुम हो कौन? चैन बोलता है, अगर तुम प्रेग्नेंट हो गई फिर तुम इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाओगी और तुम्हें उसे जलने की ज़रूरत नहीं होगा। फिर चैन उसे पकड़ के बिस्तर में सुला देता है। यू चिल्ला के बोलती है, नहीं चैन रुक जाओ, तुम कभी भी चैन हो ही नहीं सकते, वो कभी ऐसा करेगा ही नहीं। चैन बोलता है, तुम्हें इतने नाटक करने का ज़रूरत नहीं है, तुम चाहती कि तुम इसके साथ हमेशा रहो तो तुम्हें ये काम करना ही होगा। फिर वो उसका कपड़ा उतार कर फेंकने लग जाता है। यू चिल्ला के बोलती है, नहीं हे चैन उठ जाओ। दूसरी तरफ चैन अपने माइंड में बेहोश पड़ा होता है। वो मॉन्स्टर बोलता है, चिंता मत करो चैन, मैं तुम्हारे बॉडी पर कब्जा नहीं करूँगा। मुझे एक बॉडी चाहिए जो पूरी तरीके से मेरा होगा और वो तुम्हारे पत्नी के पेट में होगा। मैं उसके पेट में आराम से बड़ा होते रहूँगा। मैं उसके सभी टेक्निक और लाइफ फोर्स को एब्जॉर्ब करूँगा और मुझे नहीं लगता है कि तुम अपने बच्चे को मारोगे। चलो समय आ गया है, अब मैं चलता हूँ। तभी चैन जग जाता है और बोलता है, मैं प्रॉमिस किया हूँ, जिसे मैं प्यार करता हूँ मैं उसे बचाऊंगा और मैं इस ज़िंदगी में दोबारा से नाकाम नहीं होऊंगा। फिर चैन वहाँ की सभी चीज़ों को जलाने लग जाता है। वो मॉन्स्टर बोलता है, हे क्या तुम अपने साथ मुझे भी जलाओगे क्या? नहीं, ऐसा हो नहीं सकता है, मैं किसी भी हालत में ये मौका गंवा नहीं सकता हूँ। फिर वो जल के वहीं पर राख बन जाता है। फिर वो चैन के बॉडी को कंट्रोल नहीं कर पाता है, जिससे चैन वहीं पर बेहोश हो जाता है। फिर जल्दी से यू चैन से दूर हट जाती है। तभी वहाँ पर लू और जाओ आ जाते हुए बोलती है, हे यू, वान बोलते है, किसे पता था कि ये सब होगा? लू बोलती कुछ समय के लिए दरवाज़ा बंद हो गया था, फिर ये दरवाज़ा अचानक से खुल गया। जाओ बोलती है, ये तुम्हारे साथ ऐसा कैसे कर सकता है? यू बोलती है, नहीं चैन नहीं किया है, वो मॉन्स्टर चैन के बॉडी को कंट्रोल किया हुआ था। मैं एकदम ठीक हूँ, जाके देखो कि वो ठीक है कि नहीं। लू बोलती है, देखो वो तो ग्रेट फर्नेस है ना, ये हो क्या रहा है? फिर वो फर्नेस चैन को एब्जॉर्ब करके वहाँ से निकल जाता है। फिर हमें तीन साल के बाद दिखाया जाता है। यू बोलती है, जियांग सन श्राइन पर काबू कर लिया है, ये सही में बहुत ही बढ़िया काम किए है, लेकिन पता नहीं ये चैन अभी कहाँ पर होगा। दूसरी तरफ वो मॉन्स्टर चैन को बोलता है, तुमने ये करके अपने बॉडी को और भी ज़्यादा कमज़ोर कर लिए हो, तुम अभी तक वो मॉन्स्टर को मारे नहीं हो, ये बहुत ही डरावना है, यहाँ तक कि मुझे भी इससे डर लग रहा है। चैन बोलता है, इससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, पहले ट्रू इमॉर्टल इसे सील किए थे पृथ्वी में, इसे पूरी तरह मिटाना इतना भी नाकाम नहीं है। वो मॉन्स्टर बोलता है, हे चैन, तुम मुझे यहाँ पर हमेशा सील करके रख नहीं सकते हो, जब मुझे मौका मिलेगा मैं आराम से यहाँ से निकल जाऊँगा। चैन बोलता है, हाँ मैं समझ गया, लेकिन हमें साथ में अभी बहुत दिन रहना है। मेरे पास तीन इमॉर्टल बॉडी है, अगर ये कमज़ोर हो गया तो मैं दोबारा से ट्रेनिंग स्टार्ट कर दूंगा। अब मैं बीकॉन्ग सेक्टर को बता देता हूँ कि मैं एकदम ठीक हूँ। जाओ बीकॉन्ग सेक्टर को बता दो कि मैं एकदम सुरक्षित हूँ। तभी गोल्डन क्रो बोलता है, क्या तुम रूलर बनने के लिए ये सब कर रहे हो क्या? चैन बोलते हैं, क्या मुझे रूलर बनने के लिए ताकतवर बनना होगा? गोल्डन क्रो बोलता है, हाँ बिल्कुल, अगर तुम्हें रूलर बनना है तो तुम्हें बहुत ही ज़्यादा ताकतवर बनना होगा कल्टीवेशन के दुनिया में, जिससे तुम्हारे पास बहुत सारे रिसोर्सेज होंगे। चैन बोलता है, हाँ तुम सही बोल रहे हो, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि जो लोग मुझे प्यार करते हैं उसकी ज़िंदगी में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। फिर हमें यूनिवर्स के सेंटर में दिखाया जाता है, एक आदमी बोलता है, फाइव इमॉर्टल सेक्टर अपना नाम बदल के फाइव एलिमेंट सेक्टर रख रहा है। वो लड़की बोलती है, हाँ मुझे भी कोई दिक्कत नहीं इसमें। जी बोलता है, चलो ये बहुत ही बढ़िया हुआ, ये इतना लंबा मीटिंग ख़त्म हो गया। जी बोलती है, क्या ख़त्म हो गया? तुम लोग लड़ाई के दौरान भाग गए थे जिससे बहुत सारे लोग मारे गए, यहाँ तक कि मेरे मास्टर भी बहुत ही ज़्यादा घायल हो चुके हैं। बताओ तुम लोग इस बारे में क्या बोलना चाहते हो? इंग बोलती है, तुम हो कौन हम पर चिल्लाने वाली? जब तुम्हारा sector five element immortal sector का रिसोर्स ले रहा था तब तो तुम इस बारे में कुछ बोल नहीं रही थी, यहाँ तक कि तुमने डिमन गॉड को सील करके बेनिफिट उठा लिया है। लिन बोलता है, तुम्हारा अकेला सेक्टर नहीं है जिसे ये बैटल में नुकसान नहीं हुआ है। लोग बोलते हैं, हाँ ये सही बोल रहा है, हम लोग को आपस में लड़ना नहीं चाहिए। जी गुस्से से बोलती है, तुम कमीने लोग। फिर वो अपने मन में बोलती है, धत तेरी की, अगर मास्टर मुझ पर स्पेल नहीं किया होता मैं इन सभी को अभी तक मार देती। फिर वो वहाँ से जाते हुए बोलती है, तुम लोग संभल के रहना, मैं नहीं चाहती कि तुम लोग इतनी जल्दी मरो। फिर हमें कुछ देर के बाद दिखाया जाता है, लिन बोलता है, चैन ने वो डीमन को सील कर लिया है, क्या हम लोग वो प्लान पर अभी भी काम करेंगे क्या? ची बोलते हैं, हाँ मुझे अभी भी याद है, कोई बोल रहा था कि उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर उसे नाइन इमॉर्टल सेक्टर से बाहर निकाल दिया जाए। अब क्या हो रहा है तुम्हें, क्या तुम्हें चिंता हो रहा है क्या? लिन बोलते हैं, जैनू इमॉर्टल सेक्टर अभी बहुत ही दूर चले गए हैं, वो लोग जो किए मेरे साथ वो लोग पछताएंगे इसके लिए। इंग बोलती है, ये मीटिंग कब का ख़त्म हो गया है, अब हम लोग वापस जाएंगे। अगर यू वापस आने में कामयाब हो गया फिर तुम्हारा जो पापा चाहता है वो कभी नहीं होगा। ची बोलता है, और तुम चाहती हो कि उसके आने से पहले हम लोग उसे पकड़ लेना। इंग बोलती है, मैं आशा करती हूँ कि तुम अपना प्रॉमिस को निभाओगे और मैं ऐसा दिखाऊंगी कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं पता है। ची बोलता है, ठीक है मैं समझ गया, तुम्हें कुछ दिनों के बाद बहुत ही बढ़िया खबर मिल जाएगा।